नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं Realme की तरफ से आने वाले इस Realme 7 Pro model को, और इस वीडियो के अंदर हम कराने वाले हैं इसको अनबॉक्स और जानेंगे इसकी पूरी फीचर्स एंड डिटेल के बारे में। दोस्तों अगर आप एक बेहतरीन गेमिंग फ़ोन चाहते हैं, एक बेहतरीन camera फ़ोन चाहते हैं, तो ये आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन रहेगा या फिर नहीं, ये तो हम लोग वीडियो की लास्ट में जानेंगे। लेकिन ये फ़ोन मुझे मिले हैं डी के जी मोबाइल्स की तरफ से, तो अगर आप इसे परचेज करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसके लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। वही दोस्तों इस वीडियो में आप इसकी अनबॉक्सिंग देखेंगे, लेकिन अगर आप इसका camera टेस्ट अलग से देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, तो मैं इसका एक अलग से camera टेस्ट की भी वीडियो बना दूंगा जो कि आपको आगे आने वाले दिनों में देखने को मिल जाएगी। तो फटाफट आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब मारिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके ही जाइएगा। फिलहाल कराते हैं इसको अनबॉक्स। तो दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं Realme की तरफ से आने वाले 7 Pro के इस बॉक्स को। और यहाँ पर आप सबसे पहले अगर आप पैकिंग को देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा जो है अलग सी पैकिंग देखने को मिल जाएगी Realme की तरफ से। ऊपर की तरफ आपको सलमान खान देखने को मिल जाएंगे, यानी कि ये है ब्रांड एम्बेसडर इस फोन के। और पीछे की तरफ आपको कुछ बेसिक सी डिटेल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड camera मिल जाता है, पैंसठ वॉट की चार्जिंग मिलती है जो कि कमाल की बात रहेगी। स्नैपड्रैगन 720G processor है, 16.3 सेंटीमीटर की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो कि आपकी सुपर एमोलेड डिस्प्ले रहेगी। साथ ही नीचे की तरफ आपका मेड इन इंडिया का टैग भी दे रखा होता है। तो फटाफट बॉक्स को ओपन करेंगे। इसे मैंने ऑलरेडी सेटअप करा के रखा था जिससे कि मैं आपको कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल दे पाऊँ। तो यहाँ पर मिल जाता है आपको एक अलग से सेक्शन। इस सेक्शन की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपको कुछ बेसिक सा पेपर वर्क देखने को मिल जाता है और साथ ही एक केस कवर। केस कवर की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर हल्का सा ब्लैक टाइप में ये केस कवर रहता है। ओवरऑल क्वालिटी अच्छी रहेगी, लेकिन समय के साथ साथ ये आपका पीला पड़ जाएगा। और जो थिकनेस की अगर हम बात करें तो ठीक ठाक रहती है, इसमें आपका फ़ोन सिक्योर रहेगा। आ, साथ ही हम फ़ोन के बारे में बाद में बात करेंगे, क्योंकि पहले यहाँ पर एसेसरीज़ के बारे में बात करना ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एसेसरीज़ में आपको मिल जाता है सबसे पहले तो ये चार्जर। आ, ये चार्जर अपने आप में काफ़ी कमाल का रहेगा, क्योंकि ये है आपका जो है एकदम जो है कमाल का फास्ट चार्जर, जहाँ पर आपको मिल जाती है 10 वोल्ट 6.5 एम्पियर मैक्सिमम की आउटपुट रेटिंग, यानी कि ये सुपर वुक टेक्नोलॉजी पर बना हुआ है और ये है पैंसठ वॉट का फास्ट चार्जर। तो काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम सा ये रहता है चार्जर। साथ में आप देख सकते हैं आपको मिल जाती है केबल जो कि आपकी टाइप सी बेस्ड रहती है। ओवरऑल क्वालिटी यहाँ पर केबल की अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। तो चूंकि अगर हम बात करें यहाँ पर Realme की एसेसरीज की तो काफ़ी कमाल की होती है। अंदर की तरफ आपको छोटी सी सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें बॉक्स के अंदर देखने को मिलती हैं। फटाफट सामान को साइड में कराते हैं, उसके बाद फोन के बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर ये रहता है हमारे पास फोन, जिसे मैंने पूरी तरीके से सेटअप करा लिया है। सबसे पहले अगर आप डिस्प्ले पर नजर मारेंगे तो काफी ज्यादा मजेदार लगेगी आपको। 6.4 इंचेस की यहाँ पर आपको सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिल गया है, जो कि आपका फुल एच डी प्लस पर बेस्ड रहता है। तो ओवरऑल अगर आप डिस्प्ले की बात करेंगे तो Realme जो सीरीज आ रही है ये 6 7 सबकी, तो डिस्प्ले तो सबकी कमाल की देखने को मिली है। तो यहाँ पर ये चीज आपको देखने को मिलेगी। साथ ही ऊपर की तरफ आपको छोटा सा पंच होल दे रखा होता है, जहां पर आपका सेल्फी camera रहेगा।
ये सेल्फी camera आपका 32 मेगापिक्सल का रहता है। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं आपको स्पीकर की ग्रिल देखने को मिल जाएगी और साइड में आपको एक पावर बटन देखने को मिलती है। और दूसरी तरफ अगर हम लोग चलेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाती है वॉल्यूम कीज और साथ ही साथ एक dedicated SIM slot. Upper section एकदम जो है यहाँ पर आपको एक छोटा सा सेकेंडरी माइक दे रखा होता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए। और नीचे की तरफ की अगर आप बात करेंगे तो वही सारी जानी पहचानी सी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, यानी कि यहाँ पर आपका रहता है ऑडियो जैक, बगल में होता है माइक, साथ में टाइप सी पोर्ट और यहाँ पर आपको स्पीकर की ग्रिल देखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ें फ़ोन के अंदर रहती हैं, लेकिन कमाल की चीज़ तो यहाँ पर इसके बैक पर होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है एकदम जो है कमाल का कलर। तो ये चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगेगी। इसका बैक पैनल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा लगता है। जिन लोगों को डिसेंट फ़ोन पसंद है, जो ज़्यादा चमक नहीं चाहते, उनको ये पैनल काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा। यहाँ पर आपको क्वाड कैमराज दे रखे होते हैं, जहाँ पर आपका प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का रहता है। साथ ही अदर कैमराज 8+2+2 मेगापिक्सल के रहते हैं और साथ में यहाँ पर आपको एक छोटा सा फ्लैश दे रखा होता है और नीचे की तरफ Realme की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। तो कलर की यहाँ पर तारीफ करनी होगी, आप भी मुझे कमेंट करके बताओ कि भाई आपको कैसा लगा है इसका बैक पैनल। फिलहाल चलते हैं फोन के अंदर, बात करेंगे जाकर के भाई यहाँ पर इसके अबाउट फोन में क्या-क्या मिल जाता है। तो अबाउट फोन आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा। हो सकता है आपको डिस्प्ले पर ये चीज़ ना दिख रही हो तो मैं फटाफट बता देता हूँ कि यहाँ पर क्या-क्या दे रखा है। यहाँ पर मॉडल वगैरह की डिटेल दे रखी है। एंड्रॉइड वर्जन की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर एंड्रॉइड वर्जन 10 आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही सिक्योरिटी पैचेस ये आपके अगस्त के हिसाब से अपडेट देखने को मिल जाएंगे। और जो प्रोसेसर यहाँ पर रहता है वो रहता है स्नैपड्रैगन 720G processor. तो ये चीज़ यहाँ पर कमाल की रहेगी। साथ ही बैटरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी हो जाती है और जैसा कि आपको पता है 65 वॉट की चार्जिंग है, तो यहाँ पर 50% चार्जिंग ये सिर्फ 12 मिनट में और 100% इस फोन को जो है 34 मिनट के अंदर चार्ज कर सकता है। तो कमाल की चीज़ ये रहती है। और अभी हम लोग चलते हैं भाई, बात करनी होगी एक बार जो है इसके camera के बारे में। तो camera में यहाँ पर बहुत सारी मोड है, अगर आप कहेंगे तो मैं इसका एक इंडिविजुअल camera टेस्ट करा दूंगा, लेकिन यहाँ पर हम लोग एक नॉर्मल क्वालिटी पर जो है फोटोज़ को देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ काफ़ी कमाल की लगी है, वो रहती है इसकी डिस्प्ले के साथ जो कलर कॉन्ट्रास्ट आ रहा है वो काफ़ी बेहतरीन रहता है। आप देख सकते हैं एक एक चीज़ यहाँ पर क्लियर होती हुई आपको नज़र आ रही होगी। आप शार्पनेस को अगर गौर करेंगे तो बहुत ही कमाल की रहती है। हालांकि ये नॉर्मल मोड ही है यहाँ पर, लेकिन ओवरऑल आपको इसकी इमेज काफ़ी बेहतरीन लगेगी। आ, साथ ही यहाँ पर 64 मेगापिक्सल का सेंसर दे रखा होता है, तो मैं उससे भी एक फ़ोटो को क्लिक कर लेता हूँ। और साथ में एक छोटी थोड़ी सी दूर पर एक और फ्लावर पॉट टाइप कर रखा है, तो उसकी भी इमेज को क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोनों ही सैंपल को देखेंगे। सबसे पहले बात करी जाए अगर यहाँ पर इसकी, तो ये तो थोड़ी सी गड़बड़ा गई थी, तो एक बार फिर से ले लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस, इस वाली इमेज को जो कि यहाँ पर ली गई है 64 मेगापिक्सल पर आप इसकी जूमिंग क्वालिटी की जितनी तारीफ करेंगे उतनी आपको कम नज़र आएगी। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन कलर बहुत अच्छे आ रहे हैं, ओवरऑल शार्पनेस बहुत अच्छे से मेंटेन कर रहा है। आ, देखेंगे अगर आप यहाँ पर दूसरा वाला सैंपल जो रहता है जो कि थोड़ी दूर पर रहता है 64 मेगापिक्सल यहाँ पर भी अपना कमाल दिखा रहा है और आपको काफ़ी क्लियर जो है इमेज देखने को मिल रही होगी। हालांकि काफ़ी डिस्टेंस पर रहता है, इसके बावजूद भी आप देख सकते हैं जो क्लियरिटी आ रही है वो बहुत ज़बरदस्त आ रही है। तो यहाँ पर camera तो बहुत ही कमाल का रहता है। साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड, बहुत सारे मोड्स दे रखे हैं, लेकिन इनके बारे में जब हम अलग से camera टेस्ट इसका बनाएंगे तब बात करेंगे। फिलहाल सेल्फी camera की तरफ मूव करते हैं, तो जल्दी से कर लेते हैं एक सैंपल को क्लिक और यहाँ पर देखेंगे क्या इसकी क्वालिटी रहती है। तो बहुत ही कमाल की यहाँ पर क्वालिटी देखने को मिली है। जूमिंग क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त रहती है। अगर आप ध्यान देंगे यहाँ पर एक एक फ़ोटो का जो है पिक्सल क्लियर रहता है, आपको कहीं से भी आपको पिक्सल फटते हुए दिखाई नहीं देंगे। कलर्स वगैरह बहुत अच्छे आ रहे हैं यहाँ पर अगर आप गौर करेंगे तो। तो मैं यहाँ पर सेल्फी camera की तारीफ़ करता हूँ। यहाँ पर भी आपको बहुत सारे मोड्स देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हैं आप यहाँ पर स्लो मोशन भी आपको दे रखा गया है। वीडियो मोड में भी यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फंक्शंस दे रखे हैं जिन्हें आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। नाइट मोड भी दे रखा है। तो जब camera टेस्ट करेंगे, अगर आप कहेंगे मुझे कमेंट करके, तो वहां पर मैं इन सब के बारे में डिटेल से बात करूंगा। लेकिन यहां पर अभी बात करते हैं हम फटाफट जाकर एक बार जो है इनके फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक के बारे में। फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ सामने होता है और आप जैसे ही लगाते हैं आपको एक हल्का सा डिले देखने को मिलेगा, जिसके बाद ये आपका जो है रिस्पॉन्ड करता है। लेकिन ओवरऑल ओवरऑल आप देखेंगे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर इसके फिंगरप्रिंट की तरफ से देखने को मिल रही है। फेस अनलॉक की बात करते हैं तो दोस्तों जैसे ही आप इसे ऑन कराएंगे और फट से ये ओपन कर देता है, यानी फेस अनलॉक में किसी भी तरीके का डिले आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये चीज़ काफ़ी मज़ेदार यहाँ पर मुझे लगी है। तो तारीफ़ करता हूँ इस फ़ोन की यहाँ पर परफॉर्मेंस की, लेकिन उससे पहले यहाँ पर देखेंगे इसके कुछ पिक्चर सैंपल्स, उसके बाद बात करेंगे क्या ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपने देखे होंगे इसके कुछ पिक्चर सैंपल्स। अगर हम ओवरऑल इमेज क्वालिटी की बात करते हैं तो काफ़ी ज़बरदस्त आ रही है। ऐसे में कहीं ना कहीं अगर आप चाहते हैं इसका इस्तेमाल एक प्रोफेशनल camera के तौर पर करना तो ये मेरे हिसाब से एकदम परफेक्ट रहेगा। 64 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको सेंसर दे रखा है, जिससे कि इमेज क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त रहती है। वीडियो फुटेज की बात करें तो वो भी बहुत ही स्मूथ रहती है। यहाँ पर आपको फोर के रिकॉर्डिंग के भी ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जो कि इसे खास बनाते हैं। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी कमाल की लग, लगी है। जायरो ई आई एस का सपोर्ट भी दे रखा है, जिससे कि इमेज भी काफ़ी स्टेबलाइज आपको देखने को मिली है इसकी फुट, वीडियो फुटेज। तो मेरे हिसाब से अगर आप इसका इस्तेमाल ब्लॉगिंग के लिए चाहते हैं, यूट्यूब के लिए करना चाहते हैं, या फिर शॉर्ट वीडियोस बनाने के लिए करना चाहते हैं, एजुकेशनल पर्पस करना चाहते हैं वीडियोस बनाने के लिए, तो मेरे हिसाब से ये एकदम बेहतरीन ऑप्शन रहेगा। गेमिंग की अगर बात करी जाए तो उसमें भी इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहेगी। हो सकेगा तो मैं इसका एक गेमिंग टेस्ट भी कराऊंगा, आप कमेंट करके बताइएगा तो मैं इसका एक छोटा सा गेमिंग टेस्ट करने की भी कोशिश करूंगा। लेकिन ओवरऑल इसकी गेमिंग परफॉर्मेंस मुझे ऐसा लगता है काफ़ी बेहतरीन रहेगी। फास्ट चार्जिंग को लेकर यहाँ पर बहुत अच्छे ऑप्शन है। 65 वॉट की यहाँ पर आपको चार्जिंग दे रखी है, जो कि सिर्फ 12 मिनट में ही आपके फ़ोन को 50% चार्ज कर देगा और साथ ही 34 मिनट में ये आपके फ़ोन को फुल चार्ज कर देगा। यानी कि जो लोग फ़ोन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनके लिए बेहतरीन रहेगी। लेकिन यहाँ पर अगर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती तो वो एक अलग बात होती। हालांकि पैंतालीस सौ एम एच और पाँच हज़ार एम एच में कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, लेकिन फिर भी अगर देखने को मिलती तो बेहतर हो सकता था। लेकिन अगर हम यहाँ कहें कि क्या ये बेहतर नहीं है तो ऐसा कुछ भी नहीं, ये सिर्फ मेरे ओपिनियन है, ये काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त फ़ोन रहेगा। तो आप भी मुझे बताइए कि इस फ़ोन के बारे में क्या सोचते हैं। अगर आप इसका कैमरा टेस्ट देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर से बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके ही जाइएगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।